So hey what's up guys, तो कैसे हो भाई लोग। तो आज के वीडियो में मैं आप सभी को जो मेरी स्केचर वाली वीडियो थी उसके ट्यूटोरियल लेके आया हूँ गाइस। तो सबसे पहले आप कैपकट में जाके अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर लो, जैसे मैं ले रहा हूँ इधर, ठीक है गाइस। तो ये होने के बाद गाइस अपना जो जितना बड़ा आपका क्लिप है तो वो रखना और बाकी का जो है आउटरो डिलीट कर देना। डिलीट करने के बाद नीचे आपको फॉर्मेट का ऑप्शन मिलेगा, उसमें जाके ना nineteen, sorry six by nineteen का रेशियो लेके इसको जूम कर दो, ठीक है। जितना जितना आपको चाहिए उतना जूम करके इसको सेट कर लो। सेट करने के बाद गाइज, तो गाइज ये होने के बाद गाइज आप इसको सेव कर लेना सिक्सटी एफ पी एस में। सेव करने के बाद गाइज हमारी वो जो नेक्स्ट वाली क्लिप होगा जो आपका अच्छा वाला ड्रेस वाला, ठीक है। तो ये लेने के बाद गाइज सिंपली आप सेम फॉर्मेट में जाके नाइन बाई सिक्सटीन वाली रेशियो ले लो। लेने के बाद जाए गाइज आपको जितना बड़ा आपको ये स्क्रीन चाहिए उतना साइज सेट करके इसको भी सेव कर लो, ठीक है। तो ये होने के बाद गाइज हम इस पर स्लोमो ऐड करेंगे, उसके लिए वी एस सी ओ हम फिर से यूज़ करने वाला है, ठीक है। तो इसमें मैं अपनी जो अभी एक्सपोर्ट हुई थी वो वीडियो को मैं लेके इंपोर्ट कर लेता हूँ। इंपोर्ट मेरी हो चुकी है, अब इसको मैं ना स्लोमो ऐड करेंगे। तो एडिट पे जाके स्पीड को हम ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स कर लेते हैं। तो ये होने के बाद मैं इसको सेव कर लेता हूँ गाइस। ये सेव होने के बाद हम अभी अलाइट मोशन में चलते हैं गाइस। तो मैं अलाइट मोशन में चलता हूँ। अभी अलाइट मोशन में आने के बाद गाइज आप अपनी रेशियो सेट कर लो। रेशियो सेट करने के बाद गाइज आपको मैं गाना कमेंट बॉक्स में दे दूँगा। और अपना गाइज इस पे हम मार्क करेंगे तो आपको स्क्रीन में मैंने दिखाया हूँ मार्क पॉइंट जो आप देख के कर सकते हो। इसके बाद हम इस पे नॉर्मल वीडियो ऐड करने वाले, जो हमारा नॉर्मल बंदा अपनी ड्रेस पे नॉर्मल इमोट करता है वो क्लिप ले लेता हूँ। तो ये, तो ये लेने के बाद गाइज आप ना अपना जो है इसके ऊपर वो जो हमने स्लोमो ऐड किया था ना वो वाली क्लिप को फिर से ऐड कर लेना, ठीक है। स्लोमो वाली वीडियो को ऐड करना है, वो नॉर्मल को नहीं, ठीक है। तो स्लोमो वाली ये मेरी, ये मैंने वीडियो ऐड कर लिया। तो इसको लॉन्ग प्रेस करके राइट की साइड कर लो एक सेकेंड के लिए, तो इसको भी फिर से और ज़्यादा करना, ठीक है। तो होने के बाद एक बार चेक कर लो। तो गाइज इधर ही ना बंदा गुच्ची शूज़ बोल रहा है, ठीक है। तो इसका ना थोड़ा सा आगे का पार्ट मैं कट करूँगा क्योंकि मेरे को उधर हैंड अप वाली हैंड अप वाली पोजीशन चाहिए, ठीक है। तो इधर ही बंदा हैंड अप करके पोजीशन में है, तो सेम वाली पोजीशन ना मैं स्लोमो वाली वीडियो में जाके जो है वो लेके इस पे रखूँगा, ठीक है गाइस। तो मैं आगे जाके ना वही सेम पोजीशन में ढूंढता हूँ। तो एग्जैक्ट इधर ही, इधर ही, हाँ हाँ इधर ही है, ठीक है। तो सेम पोजीशन को मेरे का क्लिप मिल चुका है, तो मैं आगे जाके ना इसको इधर इधर कर देता हूँ। तो गाइस ये मेरी क्लिप हो चुकी है, आप एक बार चेक कर लो।
तो गाइस ये थोड़ा सा ना बंदा हमारा थोड़ा आगे आगे की तरफ जा रहा है, तो मैं इसको आगे की पार्ट ना थोड़ा कट कर देता हूँ। कट करने के बाद ये परफेक्ट बन चुका है। तो नीचे वाली पार्ट को जो है हम कट करके फेंक देंगे, ठीक है। तो ये होने के बाद गाइस आप अपनी जो जितनी बड़ी वीडियो है उतनी उतनी हिसाब से आप अपनी जो है क्लिप को रख सकते हो। तो मेरी जो है ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, नाइन या नाइन पॉइंट थर्टीन रेशियो पे मैं इसको कट कर दूंगा गाइज। आपको आपको जितना बड़ा चाहिए आप उतना बड़ा कर सकते हो इसको, ठीक है। तो ये होने के बाद गाइज आप ना जो मैंने मार्क मार्क पॉइंट दिखाया था उस पे जाके वीडियो को कट करना है। तो गाइज बीच बीच में आपको स्क्रीन ग्रीन स्क्रीन दिख रहा होगा ना, वो जो है मेरी ओल्ड वर्जन की वजह से आपको दिख रहा है ऐसा, ठीक है। तो इसके ऊपर हम अब कलर ग्रेडिंग करने वाले हैं गाइस। तो उसके उसके पहले ना हम एक बैकग्राउंड ले लेते हैं। लेने के बाद इसको फुल स्क्रीन और जित जितना बड़ा आपके वीडियो होता है उतना लेंथ इसको कर दो। तो करने के बाद इस पर इफेक्ट डालेंगे। सबसे पहले इफेक्ट होगा हमारा कॉपी बैकग्राउंड। तो कॉपी बैकग्राउंड लेने के बाद गाइस इसके ऊपर हम एक और इफेक्ट लेंगे, वो होगा हमारा सिंपल फील्ड, ठीक है। तो सिंपल स्टार फील्ड है वो उसका नाम, ठीक है। तो आपको सर्च सर्च बार में इजीली मिल जाएगा। तो ये लेने के बाद गाइस आप ना नीचे की जो है साइज़ को two hundred fifty four, two hundred fifty four कर लेना है, zero point two hundred fifty four, और फेदर को जो है फाइव पॉइंट ज़ीरो करना और बाकी सबको नॉर्मल। और ऊपर में पोजीशन में आके माइनस थ्री और वाई को जो है सेवन कर लो और जेड को जो है ट्वेल्व कर लो। तो ट्वेल्व करने के बाद एक मार्क कर लेना और लास्ट पे आके एक और मार्क करना और उसको ना आप बढ़ा के एट हंड्रेड टेन कर दो, ठीक है। अब इसके बाद हम एक और इफेक्ट यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए आप एक बैकग्राउंड ले लो, फुल स्क्रीन करके अपना लंबा वीडियो जितना है उसको कर दो। करने के बाद लॉन्ग प्रेस करके ड्रैग डाउन कर दो और इफेक्ट में जाके कॉपी बैकग्राउंड ले लो गाइस। इसके बाद हम एक्सपोजर एंड गामा ले लेते हैं गाइस। लेने के बाद ना एक्सपोजर को आप नॉर्मल रखो और गामा को जो है सेवेंटी और ऑफसेट को जो है फिफ्टीन कर लो। इसके बाद हम नेक्स्ट लेंगे हॉट कलर। हॉट कलर का ना जो ब्लू पर्सन में जो आपका ये लाइन रहता है उसके ऊपर कर दो गाइस। तो ये होने के बाद गाइस आप एक क्वेश्चन ब्लर ले लो। क्वेश्चन ब्लर का जो है परसेंटेज फाइव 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 कर लो, ठीक है। तो इसके बाद एक और बैकग्राउंड ले लो गाइस। बैकग्राउंड लेने के बाद सेम आप इसको फुल स्क्रीन करके ड्रैग डाउन कर लो, ठीक है गाइस। तो ये होने के बाद इसके ऊपर इफेक्ट डालो कॉपी बैकग्राउंड। तो कॉपी बैकग्राउंड लेने के बाद गाइस इसके ऊपर हम लेंगे एक्सपोजर एंड गामा। तो एक्सपोजर एंड गामा में जाके ना गामा को आप सिक्स हंड्रेड थर्टी कर लो। तो इसके बाद जो है एक रिप्लेस कलर ले लो, ठीक है। रिप्लेस कलर में जाके ना गाइस इसको लॉन्ग प्रेस करके अप ड्रैग कर दो। ये अप ड्रैग करने के बाद गाइस हम जाएंगे रिप्लेस कलर में और थ्रेड शर्ट को हम करेंगे ट्वेंटी फोर परसेंट और नीचे का जो है फेदर वो होगा हमारा फिफ्टी थ्री परसेंट, ठीक है। तो इसके बाद हम जाएंगे ऊपर रिप्लेस कलर में जाके हम ग्रीन सेलेक्ट करेंगे और इसका जो है परसेंटेज फर्स्ट वाला जो है 56, सेकेंड वाला जो है 35 और थर्ड वाला जो है 100 होगा, ठीक है। तो इसके बाद हम जाएंगे न्यू कलर में रेड सेलेक्ट करेंगे, तो इसके भी हम जीरो करेंगे फर्स्ट वाला, सेकेंड को जो है 27, थर्ड का 100, ठीक है। तो ये होने के बाद इसके ऊपर हम एक और इफेक्ट लेंगे, वो होगा हमारा वी एन टी। तो वी एन टी में जाके ना हम साइज को जो है hundred and twenty one by eight percent करेंगे, ठीक है। तो मैं फटाफट से hundred and twenty one by eight percent कर लेता हूँ। एक करने के बाद राउंड, राउंडनेस को जो है मैं 48% कर लेता हूँ गाइस, और फेदर को जो है फुल मैक्स कर दो, ठीक है, 1000, और बाकी सब कुछ आपका नॉर्मल रहेगा, ठीक है। तो ये होने के बाद गाइस इसको ना थर्ड लेयर को आप एक बार डुप्लीकेट कर दो। करने के बाद गाइस हम, अ, सेकेंड वाली लेयर पे जाकर ना इसको ब्लेंड करेंगे। लाइटन में जाके लीनियर टच कर दो और थर्ड वाली लेयर को भी सेम कर दो, ठीक है। तो फोर्थ वाली लेयर को जो है हम ब्लेंड में जाके ना नॉर्मली रखेंगे, इसको ब्लेंड नहीं करना है, ठीक है गाइस। तो ये हो चुका है आपका, ये कलर ग्लो बोलो या भी कलर ग्रेडिंग बोलो, जो भी बोलो, ये सब हो चुका है। तो इसके बाद हम जाएंगे अभी इफ़ेक्ट डालेंगे, ठीक है। अब हमारे वीडियो के अंदर इफ़ेक्ट डालेंगे, ये तो कलर ग्रेडिंग हो चुका है, ठीक है। तो हम चलते हैं हमारी जो है सेकेंड लेयर, जो हमारा बंदा ड्रेस चेंज करता है उस पर हम इफेक्ट पे लेंगे ओसीलेट, ठीक है। तो उस, उसी सेकेंड लेयर पे जाके ओसीलेट ले लेना, उसका एंगल जो है हमारा 0% और फ्रीक्वेंसी को जो है 3.3% कर लेना, ठीक है। तो ये करने के बाद एक की फ्रेम ऐड करना, लास्ट पे जाके सेकेंड की फ्रेम ऐड करना। वो ऐड करने के बाद इसको नॉर्मल कर देना 2.4, ठीक है। तो ये करने के बाद इसको भी, अ, इसको मैग्नीट्यूड पे जाके ना फिर से एक की फ्रेम ऐड करना है, ठीक है। तो की फ्रेम ऐड करने के बाद इसको आपको इंक्रीज करना है, अ, 349, ठीक है गाइस। तो ये करने के बाद लास्ट पे जाके ना एक और की फ्रेम ऐड करना है, उसको जो है आपको नॉर्मल बैक कर देना, ठीक है। तो ये होने के बाद गाइस हम इसके ऊपर एक और इफेक्ट लेंगे, वो होगा हमारा स्विंग। स्विंग लेने के बाद गाइस इसका फ्रीक्वेंसी ना सबसे पहले आप की फ्रेम ऐड कर लो। ऐड करने के बाद इसका फ्रीक्वेंसी आप सेट कर लो सेवन बाई टू टू, ठीक है। तो ये लेने के बाद गाइज आप फिर से एंड पे चले जाओ। एंड पे जाने के बाद की फ्रेम ऐड करो और इसको फुल मैक्स नॉर्मल बैक कर दो, ठीक है। तो फुल मैक्स नॉर्मल बैक कर दो। करने के बाद फिर से स्टार्टिंग में जाके एंगल 1 में जाओ, की फ्रेम ऐड करो। उसके बाद जो है अपना इसको घटा के जो है इसका ना फोर बाई नाइन रेशियो ले लो, ठीक है। तो ये होने के बाद फिर से आप एंडिंग वाली पार्ट में जाके फिर से की फ्रेम ऐड करो। की फ्रेम ऐड करने के बाद इसको फिर से नॉर्मल फुल मैक्स बैक कर दो, ठीक है, 0.0। तो ये होने के बाद फिर से हम स्टार्टिंग में जाएंगे और फिर से एंगल 2 में जाके की फ्रेम ऐड करेंगे। तो इसका जो है हमारा रेशियो होने वाला है माइनस सेवन बाई फोर, तो ये मैं ले लेता हूँ minus seven by four ratio. तो ये मेरा हो चुका है। तो फिर से हम एंडिंग में जाएंगे और की फ्रेम ऐड करेंगे, इसको नॉर्मल बैक करेंगे जैसे हमने स्टार्टिंग में किया था ज़ीरो बाय ज़ीरो, ठीक है गाइस। तो ये सब हो चुका है। इसके बाद एक और इफेक्ट लेंगे, वो होगा हमारा मोशन ब्लर, ठीक है। तो मोशन ब्लर लेने के बाद गाइस इसका ना जो है आपको ट्यून, ट्यून चेंज करना है, ट्यून को थर्टी करना है, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो करना है, ठीक है। तो ये होने के बाद गाइस इसमें एक्सपोजर एंड गामा लेंगे। तो स्टार्टिंग में की फ्रेम ऐड करके इसको फुल मैक्स कर दो और मिडल वाली पार्ट में जाके इसको नॉर्मल बैक कर दो, ठीक है। मिडल में जाके आपको नॉर्मल बैक करना है। तो ये हमारी फर्स्ट, फर्स्ट हो चुके जो हमारी एक इफ़ेक्ट बोलो कुछ भी बोलो ये जो भी है, तो ये फर्स्ट हो चुका है। तो हम अभी जो ये हार्ट बीट जो बम्प वाला, बम्प वाला सिंग रहता है ना, उसके लिए हम एक अलग से जो है इफ़ेक्ट बनाएंगे, ठीक है। तो ये तो हमारा ये सेक वाला मोशन इफ़ेक्ट हो गया। तो हम अभी हार्ट बीट वाला जो सिंक इफ़ेक्ट रहता है ना, उसके लिए हम इफ़ेक्ट बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इफ़ेक्ट में जाके ना हम सेम लेंगे टाइल्स। अभी इस बार हम टाइल्स सर्च कर लेते हैं तो हमको मिल चुका है। नीचे का मिरर ही ऑन करना है, बाकी सब कुछ नॉर्मल कर दो। तो इसके बाद हम नेक्स्ट इफेक्ट लेंगे एक्सपोजर एंड गामा। तो एक्सपोजर एंड गामा में जाके ना गाइस इसको एक की फ्रेम ऐड करके इसको फुल मैक्स कर दो। मैक्स करने के बाद इसको लॉन्ग प्रेस करके लेफ्ट पे कर दो। मिडल पे जाके ना इसको आपको नॉर्मल बैक करना है, ठीक है। मिडल पे करना है, आप भूलना मत, मिडल पे करना है, ठीक है। तो ये होने के बाद गाइज आपको कर्व करना है, जैसे मैं कर रहा हूँ गाइज आप सेम देख के कर लेना, ठीक है। तो इसका नाम मेरे को पता नहीं, मैं इसीलिए ऐसा बोल रहा हूँ। तो ये होने के बाद इसके ऊपर एक और इफेक्ट लेंगे, वो होगा हमारा स्विंग। तो स्विंग लेने के बाद इसका फ्रीक्वेंसी हम सेट करने वाला है थ्री पॉइंट फिफ्टी। तो ये मेरा फ्रीक्वेंसी थ्री पॉइंट फिफ्टी हो चुका है गाइज। होने के बाद ना एंगल, एंगल पे, फर्स्ट एंगल पे जाके इसको माइनस करके माइनस फाइव पॉइंट जीरो करना है, ठीक है गाइज। तो ये हो गया है। होने के बाद इसका ना जो है की फ्रेम ऐड करो और लास्ट पे जाके इसको नॉर्मल बैक कर दो, जो होगा हमारा ज़ीरो बाई ज़ीरो, ठीक है। तो ये हो चुका है। ये होने के बाद फिर से एंगल टू पे जाएंगे और स्टार्टिंग में जाके की फ्रेम ऐड करना और इसको जो है minus zero, minus zero by five degree कर लेना है, ठीक है गाइस। तो ये मेरा हो चुका है। तो ये मैंने गलती कर दिया, ऊपर वाले एंगल वन को भी माइनस ज़ीरो बाई फाइव करना था, मैंने गलती से उल्टा कर दिया, इसको मैं ठीक कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये मैं ठीक कर लेता हूँ, माइनस ज़ीरो बाई फाइव हो चुका है। ये होने के बाद गाइज आपको इसके ऊपर ना जो है एंगल वन का, एंगल वन का जो है minus zero by zero degree और एंगल टू का भी ज़ीरो बाई ज़ीरो डिग्री कर लो। तो ये होने के बाद गाइज इसके ऊपर एक और इफेक्ट लेंगे, वो होगा हमारा ओसीलेट। ओसीलेट लेने के बाद गाइज आपको सर्च बार में इजीली मिल जाएगा। तो ओसीलेट लेने के बाद गाइज इसको ना एंगल हमारा होगा हंड्रेड एंड थर्टी थ्री डिग्री, ठीक है गाइज। तो ये होने के बाद गाइज हम ना नीचे फ्रीक्वेंसी पे जाके इसका फ्रीक्वेंसी सेट करेंगे, वो होगा हमारा three point nine three point nine frequency. तो इसके बाद हमारा नीचे मैग्नीट्यूड पे जाके आप इसको एक की फ्रेम ऐड कर लो। की फ्रेम ऐड करने के बाद गाइज इसका ना परसेंटेज होगा हमारा हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर, ठीक है, ठीक है गाइज। तो ये होने के बाद गाइज आप ना लास्ट पे जाके फिर से की फ्रेम ऐड करो और इसको जो है twenty, twenty four point ninety four ऐसा कुछ डिग्री मिलेगा आपको, वो कर लेना, ठीक है। तो ये होने के बाद इसके ऊपर एक और लास्ट इफेक्ट डालेंगे, वो होगा हमारा मोशन ब्लर। तो मोशन ब्लर लेने के बाद गाइज इसका ना जो है हमारा बस हमको स्केल ही ऑफ करना है, बाकी सब कुछ नॉर्मल। तो गाइज हमारी ये हार्ट बीट जो हमारा सिंक जो वाली इफेक्ट है ना वो बन चुकी है। तो इसको मैं कॉपी इफेक्ट कर लेता हूँ। ध्यान से गाइज आप कॉपी इफेक्ट करके ना जो है हमारी ये सेकेंड, सेकेंड एक पार्ट छोड़ के आपको नेक्स्ट पार्ट में इसको पेस्ट करना है, ठीक है। एक पार्ट आपको सॉरी एक लेयर छोड़ो न, दूसरे लेयर पे जाके पेस्ट करो, ठीक है। एक लेयर छोड़ो दूसरे लेयर पे पेस्ट करो, जैसे मैं स्क्रीन में दिखा रहा हूँ आप भी सेम वैसे ही कर सकते हो, ठीक है। तो मैं ये फटाफट से पेस्ट कर लेता हूँ। तो गाइस मैंने ये सब कुछ पेस्ट कर लिया हूँ। तो गाइस ये इसके बाद ना आपको जो है ऊपर सेटिंग वाले बटन में जाके इसको थर्टी एफ पी एस से सिक्सटी एफ पी एस कर लेना है। तो आपका बैकग्राउंड वाइट है तो ब्लैक कर लेना। इसके बाद आप आराम से इसको एक्सपोर्ट कर लो, थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि सिक्सटी एफ पी एस में हमने एक्सपोर्ट कर रहे हैं। गाइस आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, दोस्तों को शेयर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, पीस आउट।